नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ एक TELUGU MOVIE जिसको हिंदी में डब किया गया है। इसका नाम है मुखचित्रम, जिसका मतलब है फेस पेंटिंग। ये एक SUSPENSE THRILLER ROMANTIC ड्रामा है जिसको आईएमडीबी पर 6.7 की रेटिंग दी गई है। चलिए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और ऐसी ही और भी MOVIES की स्टोरी जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इस फिल्म की स्टार्टिंग होती है एक कोर्ट प्रेमिसेस में, जहां इस फिल्म के मेन कैरेक्टर्स राजकुमार और महाथी, जो कि हस्बैंड वाइफ है, वो अपने केस की हियरिंग का वेट कर रहे होते हैं। इस सीन में दोनों हस्बैंड वाइफ को घायल दिखाया जाता है। फिर फिल्म में बताया जाता है कि ये फिल्म एक्चुअल में सिर्फ इन दोनों की नहीं बल्कि तीन लोगों की है। इसके बाद MOVIE एक साल पहले शिफ्ट हो जाती है। सबसे पहले राजकुमार के बारे में दिखाया जाता है जो कि एक प्लास्टिक सर्जन है। वो एक सेमिनार में स्पीच देते हुए ये बता रहा होता है कि वह एक प्लास्टिक सर्जन क्यों बना। वो बताता है कि उसकी माँ एक मॉडल थी जिनका एक कार एक्सीडेंट में फेस पूरा खराब हो गया था और इसी वजह से उनका करियर डिस्ट्रॉय हो गया था। राजकुमार बताता है कि वह नहीं चाहता था कि आगे कभी भी किसी के साथ भी ऐसा कुछ हो, इसलिए वह एक प्लास्टिक सर्जन बनने का डिसाइड करता है। इसके बाद बारी आती है माया की। इस सीन में उसे बहुत घबराया हुआ दिखाया जाता है। वो एक हॉस्पिटल में होती है और डॉक्टर से रिक्वेस्ट करती है कि किसी भी तरह उस पेशेंट को बचा लें। फिर माया को पता चलता है कि उन डॉक्टर्स में से एक राज है और दूसरा है राज का बेस्ट फ्रेंड सत्या। तो वह बहुत खुश हो जाती है और उनको पूरा इंसिडेंट समझाती है। माया एक नॉवेलिस्ट है जो लव नॉवेल्स लिखती है और फर्स्ट टाइम उसने एक SUSPENSE THRILLER स्टोरी लिखी है जिसकी वो MOVIE बनाना चाहती है। इसके लिए जिस फाइनेंसर से वो मिलती है वो माया को फाइनेंस के बदले वेकेशन पे चलने का ऑफर देता है और गुस्से में माया उस फाइनेंसर के सर में फोक से अटैक कर देती है। इसी बीच राज को एक मैरिज ब्रोकर के थ्रू कुछ फोटोज रिसीव होती है। ये फोटो है महाथी की। महाथी एक स्मॉल विलेज गर्ल है। वो छोटे बच्चों को ट्यूशन्स पढ़ाती है और अपने पापा के साथ रहती है। राज को महाथी की फोटो बहुत पसंद आती है, इसलिए वह अपनी फैमिली को लेकर महाथी के घर आ जाता है। वहां वो महाथी को मिलकर बताता है कि वो महाथी को बहुत पसंद करता है और महाथी को और अच्छे से जानने के लिए वो दो दिन से उसका पीछा कर रहा था। इसके बाद राज महाथी को प्रपोज करता है। महाथी शादी के लिए हाँ कर देती है।
माया अपने बर्थडे की सेलिब्रेशन के लिए अपनी फ्रेंड और सत्या से एक क्लब में मिलती है। वहां सत्या माया को महाथी की फोटो दिखाकर बताता है कि राज की शादी इस लड़की से पक्की हो गई है। तब सत्या को पता चलता है कि माया राज को पसंद करती है। माया बताती है कि राज और माया बचपन से ही एक दूसरे को पसंद करते थे और शादी करने की बातें भी किया करते थे। नेक्स्ट डे राज माया से मिलने के लिए उसके घर जाता है और साथ में एक विस्की की बोतल भी लेकर जाता है। माया ये सब देखकर गुस्सा हो जाती है और राज को बताती है कि वो उससे प्यार करती है, लेकिन राज कहता है कि उसे लगा कि ये सब बस एक इन्फैचुएशन है। राज माया को समझाता है और मूव ऑन करने को कहता है। माया मान जाती है और कहती है कि वो शादी में जरूर आएगी। राज और महाथी की शादी हो जाती है। शादी में माया महाथी की बुआ से मिलती है। उन दोनों की अच्छी फ्रेंडशिप हो जाती है। महाथी की विदाई के वक्त माया उसे देखकर रोने लगती है। सत्या उसके रोने का कारण पूछता है तो वो बताती है कि वो महाथी से जेलस फील कर रही है। रीजन ये नहीं था कि उसकी शादी राज से हुई है, बल्कि ये था कि महाथी के पास एक फैमिली है जो माया के पास नहीं थी। माया बचपन से ही एक ऑर्फनेज में रही थी। राज और महाथी अपनी मैरिड लाइफ में बहुत खुश थे। दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे। एक दिन सुबह महाथी को पता चलता है कि वो प्रेग्नेंट है। वो ये बात राज को बताने वाली थी, पर तभी सत्या का कॉल आता है। वो बताता है कि माया का एक्सीडेंट हो गया है। जब राज और महाथी हॉस्पिटल पहुंचते हैं तो उन्हें पता चलता है कि माया को ए बी नेगेटिव ब्लड की जरूरत है, जो कहीं भी अवेलेबल नहीं है। महाथी बताती है कि उसका blood group A B negative है, सो वह ब्लड डोनेट कर सकती है। ब्लड डोनेट करते वक्त नर्स महाथी से पूछती है कि वह प्रेग्नेंट तो नहीं, क्योंकि यदि वह प्रेग्नेंट है तो ब्लड डोनेशन से बेबी को प्रॉब्लम हो सकती है। पर माया की सीरियस कंडीशन देखकर महाथी झूठ बोल देती है कि वह प्रेग्नेंट नहीं है। एक्सीडेंट की वजह से माया का फेस पूरा खराब हो जाता है। इसके बाद प्रेगनेंसी की कंडीशन में ब्लड डोनेट करने की वजह से महाथी को चक्कर आ जाता है। राज महाथी को घर ले जाता है। घर पहुंचकर महाथी राज से कहती है कि वह अब ठीक है और राज को इस वक्त हॉस्पिटल में होना चाहिए। राज हॉस्पिटल चला जाता है। सुबह राज हॉस्पिटल पार्किंग से महाथी को कॉल करके पूछता है कि वह अब कैसी है।
महाथी कहती है कि वह अब बेटर फील कर रही है। राज महाथी से पानी पीते रहने के लिए कहता है। महाथी से मिलने उसके पापा आते हैं। उनके आवाज लगाने पर महाथी चक्कर खाकर स्टेयर से गिर जाती है। तभी राज वहां पहुंचता है और उसे हॉस्पिटल लेकर जाता है। हॉस्पिटल में महाथी के पापा कहते हैं कि ये सब शादी के बाद हुई किसी कुंडली दोष की वजह से हुआ है। ये सुनकर राज को गुस्सा आ जाता है और वह महाथी के पापा को वहां से जाने के लिए कहता है। हॉस्पिटल में महाथी को चेक करने वाला सीनियर डॉक्टर नर्स पर गुस्सा होते हुए उनसे पूछता है कि ब्लड डोनेशन से पहले महाथी का प्रेगनेंसी टेस्ट क्यों नहीं किया। टैब नर्स कहती है कि उसने महाथी से पूछा था पर महाथी ने मना कर दिया। इसके बाद वह डॉक्टर राज को बताता है कि महाथी की डेथ हो चुकी है। राज ये सुनकर बहुत दुखी हो जाता है। राज सत्या से कहता है कि महाथी ऐसे नहीं मर सकती, वह उसे वापस जरूर लेकर आएगा। राज महाथी का चेहरा माया को देने का डिसीजन लेता है। वह ऑपरेशन की प्रिपरेशन करने के लिए कहता है। ऑपरेशन सक्सेसफुल हो जाता है। ऑपरेशन के कुछ दिनों बाद माया को होश आता है। राज माया से कहता है कि वह पैनिक ना हो। राज सारा इंसिडेंट माया को समझाता है। राज माया से महाथी के घर वालों के सामने महाथी बन के रहने की रिक्वेस्ट करता है। माया मान जाती है। राज माया को घर ले आता है और उसकी बहुत केयर करता है। माया अपने इस नए रूप को पसंद करने लगती है। धीरे धीरे उन दोनों में प्यार हो जाता है और दोनों शादी कर लेते हैं। उस हादसे के दो महीने बाद माया यानी महाथी से मिलने उसके घर वाले आते हैं। वे महाथी को देखकर बहुत इमोशनल हो जाते हैं, पर माया सबको पहचान नहीं पाती। सत्या सबको बताता है कि महाथी की यादाश्त चली गई है, इसलिए वह सबको पहचान नहीं पा रही। राज सबसे कहता है कि महाथी को थोड़े आराम की जरूरत है। उसके ठीक होते ही वह खुद महाथी को उन सबसे मिलने के लिए लेकर आएगा। नेक्स्ट डे राज एक बिजनेस मीटिंग के लिए आउट ऑफ स्टेशन चला जाता है। माया अपनी सर्जरी के बाद फर्स्ट टाइम अपनी फ्रेंड से मिलने जाती है। वहां उसकी फ्रेंड कहती है कि माया ने अपनी आइडेंटिटी खो दी है, क्योंकि महाथी का फेस मिलने के बाद वह महाथी की लाइफ जी रही है और राज भी उसे महाथी है समझकर प्यार करता है। माया कहती है कि उसे इसमें कोई परेशानी नहीं है। अगर महाथी बन के यूज अपना प्यार मिल सकता है तो वह ऐसे ही खुश है। घर वापस आने के बाद वह पूरी तरह महाथी बनने की कोशिश करती है, जिसके लिए वह महाथी के कपड़े पहन लेती है। वहां राज मीटिंग में माया और महाथी पर किए इस ऑपरेशन के बारे में एक्सप्लेन करता है।
माया राज को महाथी की ड्रेस में फोटो क्लिक करके सेंड करती है। राज ये देखकर शॉक हो जाता है। राज माया को कॉल करके कहता है कि उसे महाथी जैसे बनने की कोई जरूरत नहीं है। वो माया से भी उतना ही प्यार करता है जितना वो महाथी से करता था। माया को महाथी की अलमारी में उसका मोबाइल फोन मिलता है। महाथी को और अच्छे से जानने के लिए माया उसका फोन चेक करने का सोचती है। माया जब महाथी के फोन में व्हाट्सएप चेक करती है तब उसे पता चलता है कि महाथी अपनी सारी फीलिंग्स अपनी माँ से शेयर करती थी। माँ के मरने के बाद वह व्हाट्सएप पे वॉइस मैसेज भेजकर अपनी फीलिंग्स शेयर करती थी। वॉइस मैसेजेस में महाथी बताती है कि कैसे राज उससे मिलने आया और उसको राज बहुत पसंद आया। शादी के बाद भी वो ऐसे ही वॉइस मैसेजेस भेजती रहती थी। वो बताती थी कि वह राज के साथ बहुत खुश है, लेकिन अचानक नेक्स्ट मैसेज में कुछ ऐसा सुनाई देता है जिसे माया शॉक हो जाती है। महाथी रोटी हुए कहती है कि ऐसी लाइफ जीने से अच्छा मार जाना है। वो बताती है कि राज उसे सेक्सुअली बहुत असॉल्ट करता है। उसकी हैवानियत इतनी ज्यादा है कि ना तो वह कभी महाथी की मर्जी पूछता है और ना ही उसकी तबीयत की कोई फिक्र करता है। उसके बार बार मना करने के बाद भी वह उसके साथ जबरदस्ती करता है, उसे बहुत मारता है और टॉर्चर भी करता है। माया ये सब सुनकर बहुत शॉक हो जाती है। माया अपना मंगलसूत्र तोड़कर फेंक देती है और डिसाइड करती है कि वह सारा सच जान के रहेगी। महाथी की डेथ की सच्चाई जानने के लिए माया सत्या को घर बुलाती है। वो सत्या के साथ पूल साइड में बैठकर ड्रिंक करती है ताकि वह सत्या से राज के बारे में सब कुछ जान सके। नशे की हालत में सत्या माया को बताता है कि उसके मन में भी महाथी के लिए फीलिंग्स थी। इसी बात का फायदा उठाकर माया सत्या को रूम में चलने के लिए बोलती है और उसको बेड पे हैंडकफ से बांध देती है। माया हैमर से मारकर सत्या के दोनों घुटने तोड़ देती है और सत्या से महाथी की मौत की सच्चाई के बारे में पूछती है। सत्या बताता है कि राज और महाथी के बीच कुछ उनबन चल रही थी। राज की जबरदस्ती से परेशान होके एक दिन महाथी ने राज को गलती से थप्पड़ मार दिया था। राज इस बात को बर्दाश्त नहीं कर पाया। उसने कहा कि उसे लगा था कि महाथी एक छोटे गांव की लड़की है तो उसकी इस हैवानियत पर रिएक्ट नहीं करेगी, पर ऐसा नहीं हुआ। वो धीरे धीरे रिएक्ट करने लगी थी। राज कहता है कि इसे अच्छा होता कि वह माया से ही शादी कर लेता, एटलीस्ट एक मॉडर्न वाइफ तो मिलती। सत्या बताता है कि एक्सीडेंट के बाद माया का फेस पूरा खराब हो गया था और जब महाथी हॉस्पिटल आई तब पता चला कि महाथी और माया का ब्लड ग्रुप से लेकर हाइट तक सब कुछ बिल्कुल सेम था। राज सारी रिपोर्ट्स देखने के बाद महाथी को मारने का प्लान बनाता है।
ये सब सुनकर सत्या बहुत डर जाता है और वहां से चला जाता है। राज महाथी के पानी की बोतल में कोई मेडिसिन मिक्स कर देता है, जिसकी वजह से उसे चक्कर आए और वह गिर जाए। महाथी वो पानी पी ले, ये कंफर्म करने के लिए वो सुबह महाथी को कॉल करके उसकी तबीयत के बारे में पूछता है और पानी पीठे रहने के लिए भी कहता है। ये सब सुनकर माया पूछती है कि तुम लोग महाथी के साथ ऐसा धोखा कैसे कर सकते हो। सत्या का ये सारा कन्फेशन माया एक फोन में रिकॉर्ड कर लेती है। माया कहती है कि उसने आज जो कुछ भी किया, अगर उसके बारे में किसी को भी बताया तो वो ये वीडियो वायरल कर देगी। माया महाथी से कहती है कि वह अपना ब्लड, अपना फेस, अपना पति और अपनी पूरी लाइफ माया को देकर चली गई, तो अब उसका रिवेंज भी माया ही लेगी। वो महाथी से वादा करती है कि वो राज को सजा जरूर दिलवाएगी। राज के वापस आने से पहले माया घर में कैमरा लगवा लेती है और राज को ट्रैप करने के लिए बीमार होने का नाटक करती है। राज आते ही माया के करीब आने की कोशिश करता है, पर माया मना कर देती है। वो ऐसा शो करती है जैसे तबीयत खराब होने के बाद भी राज उसके साथ जबरदस्ती कर रहा है। इसी बीच वह राज को ये भी बता देती है कि उसे पता चल गया है कि महाथी को राज ने ही मारा है। राज को गुस्सा आ जाता है और वो पास में रखा फ्लावर वास उठाकर माया का सर फोड़ देता है और उसे बहुत मारता है। माया मौका देखकर डाइनिंग टेबल के नीचे रखा हैमर उठाकर राज को मारती है और उससे पूछती है कि उसने महाथी को क्यों मारा। राज कहता है कि उसने जो किया सब माया के लिए ही किया। माया महाथी बनकर राज के अगेंस्ट मैरिटल रेप का केस रजिस्टर करती है। ये केस मीडिया में बहुत फेमस हो जाता है। हर तरफ से महाथी को बहुत सपोर्ट मिलता है। राज अपना केस लड़ने के लिए सिटी के सबसे फेमस लॉयर एडवोकेट वशिष्ठ को हायर करता है। वो राज को यकीन दिलाता है कि वह आज तक कोई केस नहीं हारा है तो आज भी नहीं हारेगा। महाथी की तरफ से एडवोकेट विश्वामित्र केस लड़ता है। उसका ये फर्स्ट केस होता है। महाथी कोर्ट में सीसीटीवी फुटेज की हेल्प से बताती है कि कैसे राज उसे काफी समय से सेक्सुअली असॉल्ट करता आया है। एडवोकेट वशिष्ठ कहते हैं कि ये सब हस्बैंड वाइफ के बीच होने वाली छोटी सी अनबन है और मैरिटल रेप का कोई लॉ है ही नहीं। दो इस केस को यही रद्द कर दिया जाए। एडवोकेट विश्वामित्र कहते हैं कि हर एक फीमेल को अपनी मर्जी एक्सप्रेस करने की फ्रीडम होनी चाहिए, चाहे वो मैरिड हो या अनमैरिड। ऐसी कई सारी आर्ग्यूमेंट्स के बाद एडवोकेट विश्वामित्र ये केस जीत जाते हैं और राज को 10 साल की सजा सुनाई जाती है। माया एडवोकेट विश्वामित्र के सपोर्ट के लिए थैंक्स बोलती है और महाथी बैन के उसके पापा के साथ रहने लगती है।